नमस्कार दोस्तों, आपका फिर से स्वागत करते हैं हमारे YouTube channel AR homes में। तो आज मैं आपके लिए फिर से jaipur की प्राइम लोकेशन कालवाड़ रोड पर, यानी कि jaipur की प्राइम लोकेशन कालवाड़ रोड पे आपके लिए लेकर के आ गया हूं एक ज़बरदस्त विला, एक ज़बरदस्त duplex जो कि रोड से 1 किलोमीटर के डिस्टेंस पे है। साथ ही साथ अगर मैं बात करूं लोकेशन की, तो लोकेशन जो है दोस्तों इसका सिरसी, जो सिरसी रोड है वहां से आपके 1 किलोमीटर के डिस्टेंस पे है। मेन कालवाड़ रोड से जैसे आप सिरसी रोड की तरफ निकलेंगे तो वहाँ से इसको जो है 1 किलोमीटर की दूरी पर सामने की साइड में आपको पार्क यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। पार्क एक बार दिखाने की कोशिश करूंगा। जो रोड है दोस्तों 30 फीट का रोड है। देखिए पूरी जो है बसावट वाला एरिया है और सभी जगह जो है लोग भी यहाँ पर रह रहे हैं। और ये करदनी प्राइम के जस्ट पीछे की साइड में बना हुआ है और रोड आप देख सकते हैं, रोड आपको प्रॉपरली दिख रहा है। मैं वेंटिलेशन आपको दिखाने की, सॉरी आपको एलिवेशन दिखाने की कोशिश करूंगा। एलिवेशन देख लीजिए, एलिवेशन कैसा आपको बाहर से देखने को मिलेगा। तो काफ़ी एक अच्छा एलिवेशन यहाँ पर आपको मिल रहा है। ये जो प्रॉपर्टी है दोस्तों, ये आपको प्राइस की बात करूंगा, ये JDA approved है। यहाँ पर गवर्नमेंट का आपको पानी मिल जाता है, सीवरेज वगैरह, लाइन वगैरह सब कुछ फिट है यहाँ पर। और यहाँ अगर मैं पॉर्च एरिया की बात करूँ तो पॉर्च एरिया काफ़ी अच्छा एक पॉर्च एरिया आपको मिल जाता है। यहाँ पर आप इजीली अपना जो है अल्टो 800 इजीली यहाँ पर पार्क हो जाएगी। प्रोविज़न की बात करूँ तो यहाँ पर जो है हमारे द्वारा आपको 5000 लीटर का वाटर टैंक दिया गया है। और ये जो मैं आपको duplex दिखाने जा रहा हूँ, ये दोस्तों ये 3 बेडरूम का duplex है। ये बाहर का आपको पॉर्च एरिया देखने को मिल गया। साथ ही साथ जैसे एंट्रेंस करते हैं, एंट्रेंस के टाइम पे आपको यहाँ पर एक सीढ़ी देखने को मिल जाएगी। और साथ ही साथ ये जो हॉल का एरिया है, काफ़ी अच्छा एक एरिया यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। साथ ही अंदर की तरफ से आपको स्टेयर्स मिल रही है। मैं आपको रूम्स बाद में दिखाऊंगा, इससे पहले मैं आपको किचन का एरिया दिखा देता हूँ। जो किचन आपको यहाँ पर मिल रहा है, किचन का एरिया यहाँ से है दोस्तों। यहाँ पर आपको छोटे से सीढ़ी के अंदर जो है वार्डरोब्स दी गई है, आप अपना सामान इजीली यहाँ पर आप कैरी कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर जो है किचन का एरिया आ जाता है। किचन के साइज की बात करूँ तो काफ़ी एक अच्छा स्पेसेस यहाँ पर आपको मिल जाता है। और साथ साथ काफ़ी सारे कैबिनेट्स यहाँ पर आपको मिल रहे हैं और जो मॉड्यूलर किचन है यहाँ पर आपको मिल जाता है। हाइट काफ़ी अच्छी दी गई है किचन की। साथ ही साथ हमारे द्वारा जो है सारा काम यहाँ पर आपको फिट करा के दिया जाएगा। अभी कुछ एक चीज़ें जो है हमारे द्वारा यहाँ नहीं लगा करके दी गई है, जैसे कि यहाँ पर वॉश बेसिन हमारे द्वारा आपको लगा करके दिया जाएगा। अंडर कंस्ट्रक्शन है, JDA approved है। लोन की अगर बात करूं तो लोन दोस्तों जो है इसमें आपको 90% तक लोन हो जाता है और सभी प्राइवेट बैंक से आपको जो है लोन इसमें हो जाएगा। अगर आपकी गवर्नमेंट प्रोफाइल है तो उसमें आपको जो है सरकारी बैंक से भी लोन हो जाता है। अब जैसे ही आप गैलरी से थोड़ा सा अंदर आते हैं तो यहाँ पर आपको बाथरूम मिल जाता है। बाथरूम का साइज काफ़ी अच्छा दिया गया है। साथ साथ वेंटिलेशन के लिए ऊपर की जगह दी गई है, काफ़ी एक अच्छी जगह आपको वेंटिलेशन की मिल जाती है। आप एग्जॉस्ट फैन वगैरह लगा सकते हैं। सफोकेशन जो है बाथरूम के अंदर बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। और साथ ही साथ जैसे ही अपन रूम के अंदर एंटर करते हैं तो रूम का साइज आप देख लीजिए, रूम का साइज काफ़ी डिसेंट साइज आपको मिल रहा है। साथ साथ स्पेसेस काफ़ी अच्छा स्पेसेस यहाँ पर आपको मिल जाता है। सामने की साइड में जो है आपको टेक्सचर design दिया गया है, कोई वॉलपेपर का यूज नहीं किया गया है। ऊपर के साइड में आपको जो है काफी अच्छा एक जो है फोर सीलिंग दी गई है, डिजाइनेबल फोर सीलिंग मिल जाती है। यहाँ पर बैक साइड में आपको मैं बाद में दिखाऊंगा, लेकिन जैसे आप एंटर होते हैं घर के अंदर तो यहाँ पर वेंटिलेशन के लिए काफी एक अच्छी जगह दी गई है। देखिए जैसे फ्लैट्स के अंदर आपको देखने को मिलता है वेंटिलेशन, उसी तरीके का कुछ यहाँ पर वेंटिलेशन की हमने जगह दी है, जिससे कि आपको प्रॉपरली जो है रूम के अंदर वेंटिलेशन होता रहे। और इस साइड में जो है आपको यहाँ पर एसी के लिए सेपरेटली पॉइंट मिल जाता है। उस तरफ आपके जो है आपको वार्डरोब्स दी गई है, आप इजीली अपना सामान कैरी कर सकते हैं। और जैसे ही आप रूम के थोड़ा सा और बैकयार्ड में आते हैं तो यहाँ पर आपको बैकयार्ड एरिया मिल जाता है। बैकयार्ड में जो है आपको काफ़ी एक अच्छा स्पेसिस यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। आप इजीली इसको वॉशिंग एरिया की तरह यूज़ कर सकते हैं। और देखिए अंदर तक यहाँ पर आपको स्पेस मिल रहा है, जैसे कि मैं जाके दिखा रहा हूँ आपको, अंदर की तरफ तक यहाँ पर स्पेस मिल रहा है। ऊपर की तरफ वेंटिलेशन के लिए हमने जगह दी है, तो काफ़ी एक अच्छा स्पेस यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। अब मैं आपको ले चलता हूँ फर्स्ट फ्लोर पे। इसका ग्राउंड फ्लोर था, ग्राउंड फ्लोर पे एक रूम है, एक बाथरूम है, साथ ही साथ यहाँ पर छोटा सा एक आपको हॉल मिल जाता है, एक रसोई मिल जाती है। अब मैं आपको ऊपर की तरफ ले चलता हूँ और दिखाता हूँ ऊपर का एरिया। लेकिन उससे पहले मैं बता दूं आपको इस वॉल पे भी जो है काफ़ी अच्छा एक टेक्सचर design दिया गया है और ग्रीनिश और क्रीमिश यहाँ पर जो है शेड दिए गए हैं। अब मैं आपको ऊपर की तरफ लेके चल रहा हूँ सीढ़ियों से, जो कि अंदर की तरफ ही स्टेयर्स लगा करके दी गई है। और लेकिन मैं ऊपर जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अपन फर्स्ट फ्लोर पे चल रहे हैं, वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलना है। और चैनल को जो है ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करवाना है, शेयर करना है अपने फ्रेंड्स के साथ। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना है। तो दोस्तों यहाँ पर जो है आपको रेलिंग जो दी गई है स्टेनलेस स्टील की रेलिंग दी गई है। अभी हम ऊपर के फर्स्ट फ्लोर पे आ गए हैं। यहाँ पर आपको दो रूम दिखाऊंगा मैं। तो जैसे ही अपन ऊपर की तरफ आए, यहाँ पर फोल सीलिंग दी गई है, काफ़ी अच्छी एक डिजाइनेबल फोल सीलिंग मिल जाती है। और इस साइड में जो है एक रूम है और इस साइड में दूसरा रूम है, यानी कि सेकंड और थर्ड रूम। मैं आपको पहले बैक साइड का रूम दिखा देता हूँ, फिर फ्रंट साइड का रूम दिखाऊंगा। और जैसे प्रोविजन नीचे दिया गया था उसी तरीके से आपको यहाँ पर भी टॉयलेट मिल जाता है। टॉयलेट का साइज काफ़ी अच्छा दिया गया है, पीछे की तरफ वेंटिलेशन है। उसी तरीके से यहाँ पर भी जो है एक रूम है, जैसे कि नीचे की साइड में आपको मिल रहा था। डोर में design दिखा दूं, डोर का design काफ़ी अच्छा दिया गया है, सेल्फ design आपको दिया गया है। काफ़ी अच्छी एक सनमाइका यहाँ पर यूज़ की गई है, वुडन क्वालिटी काफ़ी अच्छी यूज़ की गई है। साथ ही ऊपर के साइड में आपको यहाँ पर फोर सीलिंग मिल रही है, जैसे कि नीचे की साइड में मिली थी। एज it is AC का जो है सेपरेटली पॉइंट दिया गया है। सभी प्रकार की यहाँ पे LED lights दी गई है, जिससे कि आपको दिन में बड़ी लाइट जलाने की जरूरत ना पड़े। यहाँ पर जो है अलमीरा आपको मिल जाती है, वार्डरोब्स मिल जाती है। यहाँ पर बड़ी सी एक खिड़की दी गई है, यानी विंडो दी गई है, जिससे कि आपको प्रॉपरली सनलाइट आती रहे, दिन में लाइट जलाने की जरूरत ना पड़े। और वही आपको बैक साइड में यानी कि बैक साइड का एरिया जो आपको मिल रहा है, यहाँ पर काफ़ी एक अच्छा स्पेसेस आपको मिल जाता है, जिसमें कि आप अपना इजीली वॉशिंग एरिया की तरह आप इसे यूज़ कर सकते हैं या फिर स्टोर रूम की तरह आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो काफ़ी एक अच्छा एरिया यहाँ पर मिल रहा है। ऊपर की तरफ आपको वेंटिलेशन के लिए काफ़ी एक अच्छी जगह मिल जाती है। तो ये इसका दूसरा रूम था जो कि मैंने आपको दिखाया, जो कि इसके फर्स्ट फ्लोर पे था। अब मैं आपको ले चलता हूँ इसके तीसरे रूम की तरफ और हॉल भी आपको दिखाता हुआ चलूंगा कि जो हॉल का साइज है नीचे और ऊपर दोनों तरफ मिल रहा है। ऊपर की तरफ आप इसको लिविंग एरिया की तरह यूज कर सकते हैं, नीचे वाले को जो है डाइनिंग एरिया की तरह आप यूज ले सकते हैं। इस साइड में आपको जो है टेक्सचर design दिया गया है, काफ़ी एक अच्छा design है और यूनिक सा कुछ कॉन्सेप्ट रखा है इन्होंने, तो काफ़ी एक अच्छा design यहाँ पर आपको मिल रहा है। और साथ ही साथ यहाँ पर अपन आज आ गए हैं इसके तीसरे रूम में।
काफ़ी एक रूम का साइज अगर आप देखेंगे तो काफ़ी एक बड़ा साइज रूम का यहाँ पर आपको दिखना है। और ऊपर की तरफ फोर सीलिंग दी गई है, काफ़ी एक डिजाइनेबल फोर सीलिंग है। इस तरफ आपको टॉप पे जो है टेक्सचर design दिया गया है, काफ़ी अच्छा मतलब जो है टेक्सचर design दिया गया है। साथ ही साथ यहाँ पर छोटे छोटे LED panels हैं जिसके आपको दिन में लाइट जलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, अगर पड़ेगी भी तो आप छोटे वाले LED panel use कर सकते हैं। साथ साथ बड़ी सी विंडो दी गई है जिससे कि आपको सनलाइट आती रहे और जो है वेंटिलेशन होता रहे, तो सफोकेशन से रिलेवेंट नहीं कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। ये इसकी बालकनी आ गई है। बालकनी का साइज़ आप देख सकते हैं, काफ़ी एक अच्छा डिसेंट साइज़ आपको बालकनी का मिल रहा है। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे सामने की साइड में आपको पार्क मिल जाता है। लोकेशन मैं बता चुका हूँ, कालवाड़ रोड जयपुर की प्राइम लोकेशन, सिरसी, ये जो सिरसी रोड पे है वो वाली रोड पे है। ये रोड से 1 किलोमीटर के डिस्टेंस पे है। सामने की जो रोड मिल रही है वो आपको 30 फीट की रोड मिल रही है। सामने की साइड में पार्क है। पूरी जो कॉलोनी है बसी हुई कॉलोनी है, JDA approved मैंने आपको ये बताया है, जो कि 62 गज में बना हुआ है दोस्तों। अब मैं इसका आपको प्राइस रिवील कर देता हूँ। प्राइस की अगर बात की जाए दोस्तों, अपन इसके मांग रहे हैं 28 लाख यानी कि 28 लाख रुपए। ये ऑन टेबल निगोशिएबल है। जब भी आप आकर के अगर आपको पसंद आता है, पसंद आने के बाद में आप ऑन टेबल पे जो है इसका निगोशिएबल कर सकते हैं, मतलब प्राइस ऊपर नीचे हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं है प्राइस की। प्राइस से रिलेवेंट कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं मिलेगी। तो आप आइए, पसंद कीजिए अपने सपनों का घर AR HOMES के साथ। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना कहीं नहीं जाइएगा। सब्सक्राइब करना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि इसी तरीके से हम आपके लिए कुछ नया, कुछ बेहतर लेकर के आते हैं और कोशिश करते हैं कि आपको घर बैठे, जी हाँ, घर दिखाएं। जी आपको घर बैठे घर देखना है तो AR HOMES को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। अभी के लिए इतना ही, फिर से मुलाकात होगी एक और नई वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।